Hello students, welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. Student, आज हम करेंगे कुछ important question answer of chapter 1 the portrait of a lady, जो कि लिखा है khushwant singh जी ने और जो क्लास 11th hornbill book से हमने लिया है। तो स्टूडेंट, इसकी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन इस चैप्टर की और शॉर्ट समरी और इसके साथ साथ इसके mcqs, character sketch, जितने भी वीडियो अभी तक कवर हैं इनके सब के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आप देखना चाहते हैं तो ज़रूर जाके देखिए। तो स्टूडेंट, शुरू करते हैं हम क्वेश्चन आंसर को। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, what was the last sign of physical contact between the author and the grandmother? Why did the author think that to be the last physical contact? कि जो फिजिकल कांटेक्ट था ऑथर का, यानी कि khushwant singh जी का अपनी grandmother के साथ, वो क्या था और उनको ऐसा क्यों लगता है कि ये लास्ट फिजिकल कांटेक्ट था उनका उनकी grandmother के साथ। तो आंसर है, when the writer was going to the abroad to study for 5 years, the grandmother kissed him on the forehead at the railway station. कि जब राइटर हैं 5 साल के लिए अब्रोड जाते हैं अपनी स्टडी को कंप्लीट करने के लिए, तो grandmother उन्हें स्टेशन पर छोड़ने के लिए आती है और वहाँ पर वो अचानक ही उन्हें फोरहेड पर किस कर लेती है। So the writer thought that was the last physical contact with his grandmother. अब ये जो राइटर सोचते हैं ऐसा कि ये उनका लास्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट है grandmother के साथ, तो वो ऐसा क्यों सोचते हैं? The author's grandmother was very old, so the writer thought that when he comes back from the abroad after 5 years, maybe his grandmother will not be alive in this world. कि अब वो 5 साल के लिए बाहर जा रहे हैं और उनकी जो grandmother है वो बहुत ही ज़्यादा बूढ़ी है, इसलिए ऑथर ऐसा सोचते हैं कि जब वो 5 साल के बाद वापस आएंगे तो शायद उनकी दादी इस दुनिया में जीवित ना रहे। तो इसलिए जब वो किस करते हैं उन्हें रेलवे स्टेशन पर, तो वो उन्हें ऐसा लगता है कि ये शायद लास्ट फिजिकल कांटेक्ट है उनका उनकी दादी के साथ। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, everybody including the sparrows mourn the grandmother's death, elaborate. यानी कि, आ, मोन का मतलब होता है शोक करना, यानी कि दुख व्यक्त करना। कि जब grandmother, आ, की डेथ होती है तो स्पैरोज भी क्या करते हैं, शोक व्यक्त करते हैं उनकी डेथ पे। तो इसको आपको एलेबोरेट करना है। तो आंसर है, when the grandmother died, Thousands of sparrows collected and sat in the courtyard. Courtyard का मतलब होता है स्टूडेंट्स घर का आंगन, कि जब grandmother की डेथ होती है तो हज़ारों की तादाद में जो स्पैरोज हैं इकट्ठे हो जाते हैं और कोर्टयार्ड में बैठ जाते हैं। अब इसी कोर्टयार्ड में जो grandmother हैं वो हर आफ्टरनून में इनको दाना डाला करती थी और ये वहाँ पर आया करते थे, बहुत शोर किया करते थे और दादी के साथ खेला करते थे और उसके साथ साथ वो दाना चुगा करते थे। There was no chirping. अब आज वो बिल्कुल भी शोर नहीं कर रहे थे, चिर्पिंग नहीं कर रहे थे। When the author's mother threw some breadcrumbs for them, they took no notice of the breadcrumbs. अब उन्होंने सबने यही सोचा कि ये बेचारे आज भी क्या है, खाना खाने के लिए आए हुए हैं, ब्रेड क्रम्स खाने के लिए आए हुए हैं। तो इसीलिए जो khushwant singh जी हैं उनकी मदर उनकी तरफ क्या करती हैं कि कुछ ब्रेड क्रम्स बिल्कुल दादी माँ की स्टाइल में तोड़कर उनकी तरफ डाल देती हैं, लेकिन वो उनकी तरफ देखते तक नहीं हैं। They were full of sorrows at her death and flew away quietly after the cremations. कि वो बहुत ही ज़्यादा दुख में होते हैं उनकी डेथ पर, और जब उनको अंतिम संस्कार के लिए उनकी बॉडी को लेकर जाते हैं तो वो चुपचाप कहीं दूर उड़ जाते हैं। This was a true tribute of sparrows to grandmother. और ये स्पैरोज का एक सच्चा ट्रिब्यूट था, श्रद्धांजलि थी grandmother के लिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, describe the author's grandfather as he looked in his portrait. कि ऑथर्स के ग्रैंडफादर को डिस्क्राइब करो कि जैसे वो अपने पोर्ट्रेट में जो चित्र में लग रहे हैं। तो आंसर है, in the picture the author's grandfather wore a very large turban and was wearing very loose fitting clothes. कि अपने पिक्चर में, अपने पोर्ट्रेट में जो ऑथर के ग्रैंडफादर हैं उन्होंने एक बहुत बड़ी पगड़ी पहनी हुई है और इसके साथ उन्होंने बहुत ही ढीले ढाले कपड़े पहने हुए हैं। अब इनका जो पोर्ट्रेट है वो कहाँ पर लगा हुआ है स्टूडेंट? वो ड्राइंग रूम में मेंटल पीस के ऊपर लगा हुआ है। और मेंटल पीस क्या होती है? एक तरीके की अंगीठी होती है जो दीवार में ही बनाई जाती है, जहाँ लकड़ियाँ जलती रहती हैं रूम को गर्म करने के लिए और उसके ऊपर चिमनी लगी होती है स्मोक को घर से बाहर निकालने के लिए। He had a very long white beard that covered his entire chest. अब उनकी एक बहुत ही लंबी सफ़ेद दाढ़ी होती है जिन्होंने उनकी चेस्ट को क्या होता है पूरी तरह से घेर रखा होता है, ढका हुआ होता है। His grandfather in the photo looked as old as 100 years. अब उनके जो ग्रैंडफादर हैं वो अपनी फ़ोटो में कैसे लग रहे हैं?
पूरे सौ साल जितने बूढ़े वो लग रहे हैं। Seeing them it seemed that he would not have children, he would only have many grandchildrens. अब वो इतने ज़्यादा बूढ़े लग रहे हैं अपनी फ़ोटो में कि उनको देखकर ऐसा लगता ही नहीं है कि कभी इनके बच्चे रहे होंगे। उनको तो देखकर हमेशा ऐसे लगता है कि इनके तो सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड चिल्ड्रन ही होने चाहिए, यानी कि पोते और पोतियाँ ही होनी चाहिए। तो यानी कि वो इतने ज़्यादा बूढ़े लग रहे हैं कि ये विश्वास करना ही मुश्किल है कि वो कभी यंग भी होंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, How did the grandmother prepare the author for going to school? कि जो ग्रैंड मदर है वो ऑथर को किस तरीके से प्रिपेयर करती है स्कूल जाने के लिए? तो आंसर है the writer's grandmother woke the writer up early in the morning, कि वो सुबह राइटर को, लेखक को बड़ी जल्दी उठा दिया करती थी। Then she bathed him singing a monotonous prayer and prepared him for school. और इसके साथ साथ वो जब उनको नहलाती थी तो एक प्रेयर गाया करती थी, और वो प्रेयर क्या होती थी, बड़े ही मोनोटनस होती थी, यानी कि बड़े ही बोरिंग से अंदाज में वो एक प्रेयर को गाया करती थी और उन्हें स्कूल के लिए तैयार किया करती थी। After this both of them used to spread butter and sugar on top of the stale chapati and this was their breakfast. और इसके बाद वो दोनों क्या करते थे कि हमेशा जो स्टेल चपातियाँ होती थी, जो बासी चपातियाँ होती थी, उनके ऊपर बटर को स्प्रेड करते थे और उसके साथ साथ शुगर को स्प्रेड किया करते थे उसकी टॉप पर, और ये उनका ब्रेकफास्ट होता था, यानी कि इसको वो खाया करते थे। She brought a wooden slate and gave him a clay pot and a red pen tied in a bundle, and after that both of them kept some stale chapatis with them for the village dogs. अब इसके बाद वो एक वुडन स्लेट लेकर आती थी, लकड़ी की तख्ती लेकर आती थी, एक क्ले इंक पॉट लेकर आती थी, मिट्टी का छोटा सा टाइनी सा एक इंक पॉट होता था, और एक रेड पेन लेके आती थी और उनको एक बंडल में बांध देती थी। और इसके बाद वो अपने साथ क्या रख लेती थी, कुछ स्टेल चपातीज रख लेती थी कि गांव के विलेज के डॉग्स को वो खिला सकें। और उसके बाद वो दोनों क्या करते थे, एक साथ इकट्ठे स्कूल जाया करते थे। तो ये उनका रूटीन होता था स्टूडेंट्स रोज़ मॉर्निंग का, और वो हमेशा राइटर के साथ स्कूल जाती थी क्योंकि जो स्कूल जो था वो टेंपल के साथ अटैच था, और वो वहाँ पर जाकर जितनी देर राइटर पढ़ता था, स्टडी करता था, उतनी देर वो टेंपल में बैठकर स्क्रिप्चर्स को पढ़ा करती थी, यानी कि धार्मिक किताबों को वो पढ़ा करती थी। और उसके बाद जब वो घर वापस आते थे तो वो जो विलेज के डॉग्स होते थे उनको स्टेल चपातीस वो खिलाया करते थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है।
Describe the attachment of grandmother with her grandson in the story. की स्टोरी के अंदर जो दादी और जो पोते की जो अटैचमेंट है उनको डिस्क्राइब कीजिए। तो आंसर है, when the writer went abroad the grandmother went with him at the railway station. She was praying and telling her beads and she kissed his forehead. कि जो दादी जो थी वो अपने पोते से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और जब उनका पोता पाँच साल के लिए अब्रोड जा रहा था तब वो उसको छोड़ने के लिए रेलवे स्टेशन पर आती हैं और वो हमेशा की तरह प्रेइंग कर रही होती है, प्रेयर कर रही होती है और अपनी जाप माला को घुमा रही होती हैं, मनकों पे मंत्र जाप कर रही होती है और उसके बाद वो उसके फोरहेड पे किस करती है। When he returned, she expressed her happiness through collecting women from the neighborhood, beating the drum and singing for hours of the homecoming of warriors. और जब वो पाँच साल के बाद वापस आता है तो वो अपनी खुशी को किस तरीके से एक्सप्रेस करती हैं कि वो अपनी पड़ोस की लेडीज़ को इकट्ठा कर लेती हैं और जो ढोलक होती है उसको बजाना शुरू कर देती हैं और गाना गाना शुरू करती हैं और बहुत घंटों तक वो गाना गाती रहती हैं। कौन से गाने? कि जब सैनिक युद्ध जीत कर घर वापस आते हैं तो उनकी आने की खुशी में जो गाने गाए जाते हैं वो गाने वो उसके आने की खुशी में गाते हैं। For the first time she missed her evening prayers. और उनकी लाइफ का शायद वो पहला टाइम ऐसा होगा कि जब वो अपनी इवनिंग प्रेयर को मिस कर देती हैं, यानी कि वो इतना गाने बजाने में डूब जाते हैं कि वो अपनी इवनिंग प्रेयर तक को मिस कर देती हैं। This indicate that she loved him very much and attached with him. और ये सब इंडिकेट करता है कि वो अपने पोते को बहुत ज़्यादा प्यार किया करती थी और उसके साथ वो बहुत ही ज़्यादा अटैच थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, explain. As for my grandmother being young and pretty, the thought was almost revolting. कि इस चीज़ को कीजिए कि कभी मेरी ग्रैंड मदर जो है यंग रही होंगी, प्रिटी रही होंगी, ऐसा तो सोचना भी एकदम मेरी विचारधारा के विरुद्ध है। तो ऐसा क्यों कहा था राइटर ने, इसको एक्सप्लेन कीजिए। तो आंसर है, the narrator's grandmother was terribly old. Terribly old का मतलब होता है स्टूडेंट्स कि हद की सीमा तक, यानी कि एक सीमा होती है उसकी हद तक वो ओल्ड थी, यानी कि वो इतनी ज़्यादा ओल्ड थी कि उनको देखकर ऐसा लगता ही नहीं था कि इससे ज़्यादा भी कोई बूढ़ा हो सकता है। बुढ़ापे की शायद वो अंतिम सीमा तक ओल्ड थी। She was not young and beautiful. अब वो इतनी ज़्यादा जवान नहीं थी और इतनी ज़्यादा ब्यूटीफुल भी नहीं थी।
Her face was a criss cross of wrinkles, और उनके फेस के ऊपर आड़ी तिरछी जो झुर्रियाँ थी वो इधर से उधर भाग रही थी, यानी उनका जो फेस था पूरा का पूरा रिंकल्स से भरा हुआ था बहुत बुरी तरह से। She was short, fat and slightly bent, और इसके साथ वो थोड़ी सी छोटी थी, थोड़ी सी मोटी थी और हल्का सा झुक के चलती थी, क्योंकि एजिड थी तो इसी वजह से वो थोड़ा झुक के चला करती थी। The author had been him in her old from since childhood. अब जो ऑथर उन्हें देख रहा था इतना ही बूढ़ा वो उसे कब से देख रहा था, जब वो बिल्कुल छोटा सा बच्चा था। मतलब कि जब से ऑथर ने अपना होश संभाला था तब से वो अपनी दादी माँ को इतना ही ज़्यादा बूढ़ा देख रहा था, बहुत ही ज़्यादा बूढ़ा देख रहा था। So when anyone told him that his grandmother was once a beautiful young and pretty lady, he could not believe it. और इसलिए जब कोई उसे बताता था कि उसकी जो दादी थी वो कभी बहुत ही ज़्यादा यंग होती थी, सुंदर होती थी और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हुआ करती थी, तो इस पर उसको बिल्कुल भी बिलीव नहीं होता था, क्योंकि उसके माइंड में, उसकी कल्पना में सिर्फ उनका वही रूप बस गया था जिस रूप में वो बचपन से उन्हें देख रहा था। तो इसीलिए जो ये विचार ही था उसकी पूरे के पूरे एक ऑलमोस्ट रिवोल्टिंग था, मतलब कि चाहते हुए भी वो उस पर विश्वास नहीं कर सकता था। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, explain old so terribly old that she could not have grown older, कि बूढ़ी इतनी ज़्यादा बूढ़ी कि इससे ज़्यादा तो जैसे वो बूढ़ी हो ही नहीं सकती। इसको एक्सप्लेन कीजिए। तो आंसर है the grandmother looked extremely old, कि जो ग्रैंड मदर थी वो बहुत ही ज़्यादा बूढ़ी दिखती थी। She couldn't have grown older anymore, और उनको देखकर ऐसे लगता था कि शायद इससे ज़्यादा वो बूढ़ी हो ही नहीं सकती हैं। She looked the same terribly old lady for the last twenty years. अब वो पिछले बीस साल से लगभग इतनी ही ज़्यादा बूढ़ी नज़र आती थी। तो जो khushwant singh जी हैं वो शायद बीस साल के होंगे उस वक्त जब उन्होंने ये लिखा था अपनी ग्रैंड मदर के बारे में, और जब से वो छोटे से थे तब से वो उन्हें इसी एज में देख रहे थे। She looked so old that looking at her it seemed that she could not possible be older than this. अब उनको देखकर तो बिल्कुल ऐसा ही लगता था कि अब वो इससे ज़्यादा तो शायद बूढ़ी होना पॉसिबल ही नहीं है, वो अपने बुढ़ापे की एक अंतिम सीमा पर क्या है, खड़ी हुई है। इसीलिए यहाँ पर ये कहा गया है old so terribly old that she could not have grown older, कि बूढ़ी इतनी ज़्यादा बूढ़ी कि शायद इससे बूढ़ा तो कोई हो ही नहीं सकता।
क्वेश्चन नंबर एट्थ है,
The narrator's grandmother looked like the winter landscape in the mountain. Comment.
कि जो ऑथर की ग्रैंड मदर है वो इस तरीके से दिखती हैं कि जैसे विंटर का लैंडस्केप हो माउंटेन में, यानी कि पहाड़ों में जब सर्दियों में जो बर्फ़ पड़ जाती है वहाँ पे, तो वहाँ का जो लैंडस्केप हो जाता है तो वो वैसी ही दिखती हैं। तो इस चीज़ पर आप कमेंट कीजिए। तो आंसर है the grandmother always wore spotless white clothes, कि ग्रैंड मदर जो है हमेशा बिना दाग के स्पॉटलेस वाइट क्लोथ डाला करती थी। Her locks of hair also looked pure silver white. अब जो उनके बाल थे वो भी कैसे नज़र आते थे कि बिल्कुल सिल्वर वाइट नज़र आते थे, बिल्कुल सफ़ेद उनके बाल थे। Her spotless white dress and silver white hair made her look like the snowy mountain in winter. कि अब जो उनके स्पॉटलेस वाइट ड्रेस होती थी और जो उनके सिल्वर वाइट हेयर होते थे वो उनको बिल्कुल किस तरीके से दिखाते थे कि जैसे विंटर में जो माउंटेन्स है उस पर बर्फ़ पड़ जाती है तो बिल्कुल वो वैसी ही दिखा करती थी। The snow of the mountains looks very beautiful to see, a very peaceful atmosphere spreads there and along with it is a very cold. अब जो माउंटेन की जो स्नो होती है स्टूडेंट्स कि वो देखने में तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है और इसके साथ साथ ही वहाँ पर क्या है, एक बहुत ही शांत वातावरण फैल जाता है, बहुत ही शांति वहाँ पर छा जाती है और इसके साथ साथ वो बहुत ज़्यादा ठंडी भी होती है, वहाँ बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने लग जाती है। तो ये जो दृश्य है कि जब माउंटेन में बर्फ़ पड़ती है तो वहाँ का पूरा वातावरण एक ऐसा सुंदरता से भर जाता है और एक ऐसी शीतलता वहाँ पर छा जाती है और इसके साथ साथ वहाँ पर इतनी शांति छा जाती है। तो जो ये सारी चीज़ें हैं ये रिलेट करती थी ग्रैंड मदर की पर्सनैलिटी से। Grandma was also very calm like the snow of the mountain and with it along with this she looked like a goddess of purity. अब जो ग्रैंड माँ है वो भी बहुत ज़्यादा शांत थी, बिल्कुल इस माउंटेन की बर्फ़ की तरह। उनके व्यवहार में एक बहुत ही ज़्यादा शीतलता थी और बहुत ही ज़्यादा वो शांत स्वभाव की थी और उनकी उसी की तरह जैसे कि माउंटेन में बर्फ़ वाइट कलर में होती है तो वो उनकी पर्सनैलिटी भी पूरी क्या थी, बिल्कुल वाइट कलर से ही भरी हुई थी कि बाल उनके सफ़ेद थे, ड्रेस उनकी सफ़ेद थी और इसके साथ ही वो कैसे लगती थी कि वो एक पवित्रता की गॉडेस लगती थी कि जैसे एक पवित्रता की वो कोई देवी हो। White clothes and white hair made her look like the snow of the mountains. और उनके जो वाइट क्लोथ्स थे और उनके जो वाइट बाल थे वो बिल्कुल उन्हें किस तरीके से दिखाते थे जैसे कोई माउंटेन की बर्फ़ होती है। तो इसी वजह से उनको जो ऑथर ने एक्सप्लेन किया है वो विंटर लैंडस्केप से रिलेट किया है। तो स्टूडेंट, ये थे हमारे कुछ important question answers of the portrait of a lady के। तो क्वेश्चन आंसर्स पे एक वीडियो ऑलरेडी कवर्ड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप देखना चाहते हैं तो ज़रूर जाके देखिए। वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, notification bell को भी ज़रूर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूएबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.